गढ़ी सांपला में इस वक्त का जो वोट प्रतिशत है वो बहुत ज्यादा निकलकर सामने आया है और जिस तरीके से ये खबर सामने आई है कि इक्यावन दशमलव दो जीरो प्रतिशत वोट यहाँ पर अभी कास्ट हुआ है तो काफी बड़ी खबर है। अंबाला कैंट में पंद्रह दशमलव आठ फीसदी, लेकिन गढ़ी सांपला में जो वोट प्रतिशत है वो हैरान कर देने वाला है, इक्यावन प्रतिशत का आंकड़ा पार किया है और राजनीतिक विशेषज्ञों के लिए ये एक आकलन का मुद्दा हो सकता है, क्योंकि गढ़ी सांपला में जिस तरीके से इतना वोट प्रतिशत आया है तो कहीं ना कहीं अब ये राजनीतिक विशेषज्ञों के लिए मुद्दा हो सकता है बहस का कि आखिर इतना वोट प्रतिशत होना गढ़ी सांपला किलोई से इक्यावन दशमलव दो फीस, दो जीरो फीसदी, और जिस तरीके से ये सीट हाई प्रोफाइल सीट है और काफी बड़ा मुद्दा है ये। गुरुग्राम से जुड़े हैं सुनील यादव हमारे साथ लाइव, तो सुनील यादव का रुख करेंगे। जी सुनील यादव, अभी तक के आंकड़े निकलकर सामने आ रहे हैं वोट प्रतिशत की और जो तमाम माहौल है, लग रहा है कि वोट प्रतिशत काफी अच्छा रहेगा, क्या माहौल है?
बिल्कुल आरती, वोट प्रतिशत की अगर बात करें तो गुड़गांव जिले में बहुत कम मात्रा में अभी वोट प्रतिशत बढ़ा है। अभी देखना होगा कि कैसे कैसे ये क्या ये वोट प्रतिशत का जो आंकड़ा है वो बढ़ेगा या नहीं। अभी तक की अगर हम बात करें तो गुरुग्राम जिले की जो चार विधानसभाएं हैं कुल मिलाकर लगभग 25 प्रतिशत वोट परसेंटेज अभी हुआ है। आधे से ज्यादा समय वोटिंग का निकल चुका है, तकरीबन सवा पांच घंटे अब से रह गए हैं वोटिंग के केवल शाम छह बजे तक के। और विधानसभा वाइज अगर गुरुग्राम जिले की हम बात करें तो बादशाहपुर में सत्ताईस प्रतिशत वोट हुए हैं अभी तक, पटौदी में करीब 25 परसेंट, गुड़गांव विधानसभा में मात्र 19 परसेंट, लगभग 19 परसेंट वोटिंग हुई है अभी तक एक बजे का तक, तक का जो आंकड़ा है। जबकि सोहना में सबसे ज्यादा साढ़े बत्तीस प्रतिशत का आंकड़ा सामने निकल कर आ रहा है कि एक बजे तक इतना हुआ है। तस्वीरें मैं दिखाना चाहूंगा, मैं गुड़गांव जिले, गुड़गांव विधानसभा की जो बूथ नंबर एक सौ उनहत्तर है वहां पर मैं खड़ा हूं। हालांकि यहां वोटर्स आ रहे हैं धीरे धीरे, लेकिन जो वोट प्रतिशत है वो इस बूथ की अगर मैं पर्टिकुलर बात करूं तो यहाँ तकरीबन 50 प्रतिशत पोलिंग हो चुकी है इस बूथ पर। ऐसे ही कुछ बूथ हैं जिनमें वोट प्रतिशत जो है 50 से ज्यादा हो चुका है, तो किसी बूथ पर 30 प्रतिशत अभी तक वोट गिरी है। दोपहर का समय है, ऐसे में लोग भी कम निकलते हैं घरों से, लेकिन उम्मीद ये जताई जा रही है कि जैसे जैसे दिन और आगे बढ़ता जाएगा लोग घर से, घरों से बाहर निकलेंगे और आखिरी समय में ये वोट प्रतिशत बढ़ने की उम्मीद जताई जा रही है कि पिछली बार जो पिछहत्तर से ज्यादा प्रतिशत जो रहा था वोटिंग परसेंटेज वो इस बार रिकॉर्ड टूटेगा और इस बार भी अधिक वोट प्रतिशत बढ़ेगा। जी आरती।
और इस वक्त हमारे साथ विकास बिश्नोई हिसार से जुड़े हुए हैं। जी विकास बिश्नोई, तो बागड़ में क्या माहौल नजर आता है, क्या लोग घरों से निकले हैं, कितना वोट प्रतिशत का यहाँ पर आंकड़ा महसूस करते हैं और कानून व्यवस्था यहाँ पर फिलहाल कैसी है?
देखिए अलग अलग जिलों की बात करें तो आदमपुर में अभी ज़्यादा प्रतिशत नहीं हुआ है मतदान। यहाँ आंकड़ा पच्चीस सताईस प्रतिशत है एक बजे तक। लेकिन सबसे खास बात यह है कि हांसी और बरवाला में एक बजे तक, दोपहर एक बजे तक चालीस प्रतिशत से भी ज़्यादा मतदान हो गया है। आदमपुर में वजह ये देखिए, अब मैं शहर का एक बूथ है, तीन बूथ है यहाँ पर टोटल, वहाँ खड़ा हूँ तो ये आप कताने देख सकते हैं कि कितनी संख्या में लोग यहाँ पहुँच रहे हैं। शहर में वोटर अधिक आ रहे हैं, ग्रामीण अंचल में थोड़ा सा मतदान प्रतिशत है वो कम है। उसकी वजह यह है कि अब खेतों में काम है लोग, क्योंकि नरमा और कपास का सीजन है तो सुबह सुबह लोग कुछ देर के लिए आए थे, वो अपना वोट डालकर चले गए और अब दोपहर को आएंगे या फिर शाम को आएंगे पाँच छः बजे के आसपास, तो हो सकता है तब मतदान का प्रतिशत बढ़े, क्योंकि पिछली बार भी अस्सी प्रतिशत के करीब यहाँ पर वोटिंग हुई थी आदमपुर के अंदर और लगभग नारनौंद की बात करें तो तिरासी प्रतिशत हुई थी, यानी कि सबसे कम पिछली बार सत्तर प्रतिशत वोटिंग हिसार के अंदर हुई थी। लेकिन इस बार वो आंकड़ा हिसार में जाहिर सी बात है कि बढ़ने वाला है, क्योंकि हिसार में दोपहर एक बजे तक अच्छा खासा मतदान हुआ है। दूसरी बात यह है कि शहर में जितने बूथ हैं शहरी इलाकों में वहां अच्छी खासी वोटिंग हो रही है। और बड़ी बात यह है कि इलेक्शन प्रभावित नहीं हुआ है। नारनौंद में छोटा मोटा वो झगड़ा हुआ था, झड़प हुई थी, लेकिन वो जो बूथ है उसके बाहर हुई थी, उस बाउंड्री में तो हुई थी लेकिन उससे बाहर हुई थी जहां पर जो वोटिंग चल रही थी, तो वहां भी मतदान प्रभावित बिल्कुल भी नहीं हुआ था, मोर्चा संभाल लिया गया था। लेकिन कुछ जगहों से खबरें आ रही है कि बोगस वोट है वो डलवाए जा रहे हैं नारनौंद से ही। और एक वीडियो और viral हुआ है जिसमें एक निर्दलीय प्रत्याशी का एजेंट है वो ये कह रहा है कि खांडा खेड़ी में मैं एजेंट के तौर पर यहाँ बूथ पर था, लेकिन कैप्टन अभिमन्यु या बीजेपी वालों की तरफ से धक्के से।
जी विकास बिश्नोई जी, बहुत बहुत शुक्रिया इस जानकारी के लिए, जुड़े रहिएगा हमारे साथ। और इस वक्त हमारे साथ पूजा जुड़ी है अंबाला से, तो पूजा क्या माहौल बनता देख रही है, कितना वोट प्रतिशत रहा है अंबाला में?
आ, बिल्कुल आरती, देखिए दोपहर का समय है, हालांकि लंच टाइम इस वक्त हो चुका है, लेकिन फिर भी धीरे धीरे जो है वोटर्स पहुंच रहे हैं। और मेरे पीछे आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं इस वक्त ग्रामीण क्षेत्र में हूँ अंबाला के, यहाँ पे लोग इंतजार कर रहे हैं क्योंकि लंच ब्रेक है, तो ऐसे में लंच ब्रेक के बाद जो है वोटिंग जो है वो अपनी करेंगे। हालांकि स्लिप्स वो लोग ले चुके हैं, कुछ वोटर्स हैं उनसे बातचीत करते हैं कि आखिर किन मुद्दों पर जो है वोट करेंगे, क्या-क्या उनके मुद्दे रहेंगे जिसको लेकर वो उम्मीदवारों को चुनेंगे। सर, कौन-कौन से ऐसे मुद्दे हैं जिनको लेकर वोट किया जा रहा है?
मुद्दे तो इस गांव में बहुत हैं, देखा जाए तो सबसे बड़ा मुद्दा बेरोजगारी के मामले में है भी हमें रोजगार मिलना चाहिए, जिसके लिए जो आजकल की युवा पीढ़ी है पढ़ लिख के बेकार घूम रहे हैं, वो यही चाहते हैं भी रोजगार जितना मिले हमें वो जिस सरकार जिसकी सरकार ऊपर उसकी सरकार नीचे, अगर बनाएंगे तभी फायदा मिलेगा। युवा यही चाहता है, एक ना खर्ची ना पर्ची, इस चीज़ का बहुत फायदा हो रहा है।
बहुत।
ठीक है सर, आप कितने समय से वोट करते आ रहे हैं और जो इलेक्शन इलेक्शन कमीशन का जो कैंपेन रह, रहता है मतदान को लेकर, उसको किस तरह से देखते हैं?
इलेक्शन कमीशन का तो एक बहुत ज़बरदस्त रोल है। जब सबसे पहले टी एन शेषन साहब थे जिन्होंने असलियत में चुनाव का लोगों को बताया भी आप चुनाव में भागीदार हैं। उससे पहले तो शायद इलेक्शन का कोई ऐसा नहीं है, कोई प्रोसेस के बारे में लोगों को इतना ध्यान नहीं था। लेकिन मैं ये सब जो भी आज प्रक्रिया आप देख रहे हैं, चुनाव का जो महत्व देख रहे हैं, वो टी एन शेषन जी की वजह से है। और आज उसी को आगे बढ़ाते हुए तकरीबन सभी जो जितने भी चुनाव आयुक्त आए, एक से एक बढ़िया तरीके से वो इलेक्शन करा रहे हैं। अभी हमारे ग्रामीण क्षेत्र में यहाँ भी इलेक्शन का बहुत बढ़िया प्रोसेस है, लोग आ रहे हैं, अच्छी पोलिंग है, सुरक्षा व्यवस्था बहुत अच्छी है, लोग जो एम्प्लॉइज़ हैं हमारे वो बहुत बढ़िया हैं, बहुत ज़्यादा कोऑपरेट कर रहे हैं वो लोगों को, और एक अच्छा व्यू लोगों को दिखाई देता है। रही वोटिंग की बात, वोट तो लोग आजकल अपने कई चीज़ों को, एक ही मुद्दा नहीं है, बहुत से ऐसे मुद्दे हैं जिनको लेकर लोग चुनाव में वोटिंग करते हैं। सबसे बड़ा तो राष्ट्रवाद का मुद्दा है, लोग राष्ट्रवाद के नाम पे वोटिंग कर रहे हैं। एक बड़ा सबसे और भी बड़ा मुद्दा है भी ऊपर बीजेपी की सरकार है, ग्रामीण क्षेत्र में भी नीचे भी, ताकि बीजेपी की सरकार हो, ताकि विकास का जो कार्य है वो संपूर्ण हो सके।
बिल्कुल, हर एक पहलू पर जो है ध्यान दिया जाता है और वोटर हर एक पहलू पे ध्यान देता है जब वो वोट करता है और इसी के तहत जो है वोटिंग की जा रही है।
जी जी पूजा, तो अब रुख करते हैं हम सुनील का।
और जिस तरह से आपने
जी सुनील, जिस तरीके से अहिरवाल बेल्ट की बात करते हैं, क्या माहौल नजर आता है? क्योंकि चुनाव प्रचार तमाम पार्टियों ने किया और चुनाव आयोग की तरफ से भी लोगों को काफी प्रेरित किया गया कि ज्यादा से ज्यादा निकलें और अपना वोट डालें, क्या कहेंगे?
बिल्कुल आरती, अहिरवाल बेल्ट है इस तरफ माना जाता है। बादशाहपुर जो सीट है खासकर वो सबसे बड़ी सीट है पूरी नब्बे विधानसभा, पूरी नब्बे विधानसभाओं में से चार लाख तकरीबन यहाँ पर वोटर हैं और ऐसे में अहिरवाल का गढ़ माना जाता है। एक सीट है अहिरवाल की, इसीलिए बीजेपी ने यहाँ से यादव को टिकट दिया है, मनीष यादव को, तो वहीं कांग्रेस ने भी राव कमलबीर पर अपना दांव खेला है। लेकिन सबसे बड़ी चिंता का विषय जो राजनीतिक पार्टियों के जितने भी ये कैंडिडेट्स खड़े हैं उनके लिए सबसे चिंता का विषय ये बन रहा है कि अभी तक बादशाहपुर में पूरे गुड़गांव जिले की अगर हम बात करें तो उसमें सबसे कम वोटिंग परसेंटेज अभी तक का है बादशाहपुर में। और अगर सबसे बड़ी विधानसभा में इतना कम वोटिंग परसेंटेज रहता है तो जाहिर सी बात है कि किसी भी राजनीतिक पार्टी के माथे पर यह शिकन होगी कि इतना कम परसेंट वोटिंग रहेगा अगर, तो जाहिर सी बात है कि जो आकलन लगाना है वो बेहद मुश्किल हो जाएगा। इलेक्शन से पहले ही अनुमान जताया जा रहा था कि एक निर्दलीय और बीजेपी में बादशाहपुर में टक्कर मानी जा रही थी, कड़ी टक्कर, लेकिन जिस तरह से वोटिंग परसेंटेज अभी तक बढ़ा नहीं है, जिस जो उम्मीद जताई जा रही थी कि वोटिंग परसेंटेज हाई जाएगा बादशाहपुर में खासकर, लेकिन अगर वहां पर वोटिंग परसेंटेज नहीं बढ़ रहा है तो कहीं ना कहीं उन कैंडिडेट्स के लिए ये चिंता का विषय है और आकलन करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा कि इस सीट से आखिरकार जो टक्कर दिखी देखी जा रही थी इलेक्शन से पहले उसमें कौन बाजी मार रहा है और कौन पीछे रह रहा है। यही हाल अमूमन गुड़गांव का भी है। हमने कई बूथों का जब निरीक्षण किया तो वहां पर हमने देखा कि बूथ के बाहर जो एजेंट्स बैठते हैं टेंट लगाकर, वहां पर हमने देखा कई जगह कांग्रेस के जो होने चाहिए थे बूथ वो नहीं बने हुए हैं, या अगर किसी दूसरी पार्टी के बूथ हैं तो वहाँ पर कोई बैठा ही नहीं है। ऐसे में आप कहीं ना कहीं पार्टियों के जो नेता हैं जिनकी टिकटें कटी, काटी गई थी या जो चुनाव लड़ रहे हैं उनके बीच कहीं ना कहीं जो सामंजस्य होना चाहिए था वो नहीं बन पाया। इसी वजह से उनके पास लोग नहीं है, एजेंट्स नहीं है, वो वहां पर बैठे नहीं है।
जी।
तो ऐसे में देखना होगा कि शाम तक जब ये वोटिंग परसेंटेज बढ़ता है तो ये अनुमान लगाया जाएगा कि जिस हिसाब से वोटिंग हुई है उस हिसाब से कौन पार्टी।
जी सुनील, अहिरवाल बेल्ट की तस्वीर आपने साफ की कि कैसे फिलहाल वोट प्रतिशत काफी कम है और फिलहाल राजनीतिक विशेषज्ञों के लिए मुश्किल है कि कैसे अंदाजा लगाएं क्या माहौल बन रहा है। फिर चलते हैं पूजा के पास। जी पूजा, जिस तरीके से आप अंबाला में मौजूद हैं, क्या यहाँ पर तस्वीर बनती नजर आ रही है और कानून व्यवस्था का क्या हाल है?
कानून व्यवस्था की अगर बात करें तो बहुत ही पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। जिस तरह से अगर बात करें तो पूरे 908 पोलिंग बूथ हैं। अगर पूरे हरियाणा की बात करें जिसमें ग्रामीण क्षेत्र भी इंक्लूड है, अंबाला कैंट भी इंक्लूड है और अंबाला सिटी भी इंक्लूड है, तो पूरी तरह से अगर बात करें तो सुरक्षा जो व्यवस्था है बहुत ही अच्छे ढंग से की जा रही है। वहीं इसके अलावा माहौल अगर आप देखेंगे तो अंबाला कैंट में आपको ज़्यादा जो है मतदाता जागरूक दिखेंगे और लंबी लंबी कतारें अभी भी वहाँ पर लगी हुई हैं। एक नज़र हमने जहाँ पर अंबाला कैंट का देखा, अंबाला सिटी का भी हमने दौरा किया। उसके बाद अगर बात करें इस वक्त ग्रामीण क्षेत्रों में तो यहाँ पर भी लोगों का उत्साह देखते हुए नजर आ रहा है, यानी कि ग्रामीण जो वोटर है वो भी काफ़ी ज़्यादा जागरूक है और अपने मुद्दों को लेकर अब जो जो मुद्दे हैं उनके और जो वो अपने उम्मीदवार से उम्मीद करते हैं उसको लेकर वो यहाँ पर पहुंचे हैं और पूरी तरह से उम्मीद भी यही कर रहे हैं कि जिसे वो वोट दें, जिसकी सरकार बने, वो विकास करे, विकास कार्य करे, जिसके जिस तरह से घोषणा पत्र में जो कुछ भी लिखा है उन सभी वादों को पूरा करे। और इसी, इसी तरह का सिनेरियो हर एक जगह पर देखा जा रहा है। एक बजे तक की बात करें तो चौदह प्रतिशत जो है वोटिंग परसेंटेज अंबाला में हुई थी, हालांकि अब तक बढ़ चुकी होगी। तो यहाँ पर जो है वोटिंग परसेंटेज अच्छी जा रही है और उम्मीद है कि शाम तक अच्छी परसेंटेज हो जाएगी। कुछ महिला वोटर्स भी हमारे साथ हैं जो कि यहाँ पर कुछ जो शायद फर्स्ट टाइम भी कुछ लोग वोट कर रहे हैं, उनसे जानते हैं कि क्या सोचकर उन्होंने वोट किया है। आप, आपने वोट दिया है, क्या सोचकर वोट दिया है?
कि हमारी सरकार अच्छी बने और जो हम चाहते।
फिलहाल के लिए पूजा बस इतना ही और हमारे साथ जुड़े रहिएगा आप भी सुनील जी। तो अहिरवाल बेल्ट की हमने बात की, अंबाला सीट की हमने बात की, उसके आसपास की विधानसभाओं की बात की और बागड़ यानी कि हिसार के आसपास की सीटों की भी हमने बात की।